आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं रोहित मिश्रा आप सभी विद्यार्थियों का अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज छात्रों, मैं B.Sc AG जो हमारे 5th semester के स्टूडेंट्स हैं, उनका जो सब्जेक्ट है pest of field crops and storage grains and their management, वो मैं आपको पढ़ाऊँगा। तो उसके अंतर्गत मैं आपको पढ़ा रहा था Pest of Cotton यानी कपास के प्रमुख कीटों के बारे में। तो आज उसी कड़ी में मैं आपको जो है वो कुछ एक आपका जो पेस्ट का मेजर इंसेक्ट है Pink Bollworm, वो मैं पढ़ाऊंगा, यानी कपास की गुलाबी सूड़ी, उसके बारे में आप आज जो है वो पढ़ाऊंगा। तो जैसा कि आप लोग जो है स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि Pink Bollworm यानी कपास की गुलाबी सूड़ी। तो जो Pink Bollworm आपकी कीट है वो कपास का एक बहुत महत्वपूर्ण जो है वो कीट होता है, यानी कपास में जो लगने वाले प्रमुख कीट हैं उसमें से सबसे मुख्य कीट के अंतर्गत जो है वो आपका Pink Bollworm जो है यानी कपास की सूड़ी जो है वो आती है। ये जो है वो कपास की फसल को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो है वो प्रभावित करती है और जो है कपास की फसल को प्रभावित के साथ साथ जो है वो नेक्स्ट जनरेशन में भी जो है वो एक जनरेशन में यानी एक पीढ़ी में तो प्रभावित करती है, साथ साथ अगले जनरेशन में भी यानी नेक्स्ट बार जब हम फसल लेते हैं तब भी ये जो है वो आपके फसल को प्रभावित करती है। यानी जो इसका कीट होता है, जो इसकी लार्वी अवस्था होती है, वो जो है कपास के बीजों को खोखला करके आपस में दो बीजों को जोड़ करके एक रेशमी तागे से वो है बांध लेती है अपने आप को, और उसी के साथ जो है वो जब कपास की हार्वेस्टिंग हो जाती है, कटाई मड़ाई हो जाती है, तब ये बीजों में जो है वो अंदर अब पड़ी रहती है हाइबरनेशन में यानी शीत निष्क्रियता में, और फिर से जो है वो ये भंडार गृहों में चली जाती है। और जब पुनः हम उन बीजों को प्रयोग जो है वो बुआई के लिए करते हैं तो फिर से ये अगली फसल में जो है वो इसकी जो लार्वी होती है वो पहुंच जाती है और प्रिपरेशन में परिवर्तित होकर के फिर से एडल्ट स्टेज में कन्वर्ट हो जाती है और एग लेइंग करती है। तो इस प्रकार से जो इसका इन्फेस्टेशन में होता है वो एक फसल में होता है, एक वर्ष होता है और फिर पुनः जो है वो अगले वर्ष भी इसके जो पुराने बीज होते हैं उसमें जो है वो ये सुसुप्तावस्था में पड़ी रहती है और अगले वर्ष की फसल को भी जो है वो प्रभावित जो है वो करती है। इस प्रकार से ये एक प्रकार का मुख्य कीट होता है आपकी कपास की फसल का। तो आइए इसके बारे में हम आगे जानते हैं।
यानी इसका जो है साइंटिफिक क्लासिफिकेशन हम करेंगे तो इसका नाम जो होता है वो कपास की लाल सूड़ी या फिर कपास की गुलाबी सूड़ी यानी Pink Bollworm के नाम से इसको हम जानते हैं। अब बात आती है इसके अन्य नाम क्या होते हैं। इसके अन्य नाम जो होते हैं वो जैसे आपका गुलाबी सूड़ी हो गया या फिर लाल सूड़ी हो गया या फिर इसको हम सुरही के नाम से जो है जानते हैं। यानी लाल लाल की जो है वो लाल सूड़ी भी इसको बोलते हैं और इसको गुलाबी सूड़ी भी बोला जाता है और सुरही के नाम से भी इसको हम जानते हैं। तो जो अलग अलग क्षेत्र हैं, लोकल नेम है, वहाँ पर अलग अलग इसके नाम जो है वो होते हैं। इस प्रकार से इसका जो वैज्ञानिक नाम होता है यानी साइंटिफिक नेम होता है वो होता है पेक्टिनोफोरा आपका गॉसिपेल्ला साउंड होता है। यानी इसका नाम जो होता है पेक्टिनोफोरा होता है और गॉसिपिल्ला साउंड इसका जो है वो साइंटिफिक नेम होता है। इसका जो ऑर्डर होता है वो लेपिडोप्टेरा ऑर्डर होता है, यानी ये लेपिडोप्टेरा गण का जो है वो प्रमुख कीट जो है वो होता है। इसके अलावा जो इसका फैमिली होती है यानी इसका जो परिवार होता है वह ग्लैचिडेई होता है, यानी इसका जो परिवार होता है वो होता है आपका ग्लैचिडेई होता है। इस प्रकार से जब हम फिजिकली रूप से इसको देखेंगे तो इस प्रकार से ये सूड़ी जो है वो दिखाई पड़ती है, यानी जो है वो इसके शरीर में जो है वो अलग अलग सेगमेंट्स होते हैं और उसमें धारियाँ पड़ी होती हैं और वो धारियाँ जो है वो पिंक कलर की होती हैं। तो पहले ये जब ये शुरुआती की अवस्था में जब ये इसकी जो लार्वी अवस्था होती है उस समय ये सफ़ेद कलर का होता है। उसके बाद धीरे धीरे जो है वो इसके ऊपर जो है वो पिंक कलर की धारियाँ पड़ जाती हैं और वो पिंक कलर में धीरे धीरे जो है वो गुलाबी कलर में परिवर्तित हो जाता है, जिसके कारण इसको गुलाबी कीट के नाम से हम जो है वो जानते हैं। तो देखने में वो इस प्रकार से दिखाई देगा, जिसको हम इसको देख करके आसानी से आइडेंटिफाई जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो इसके कुछ होस्ट प्लांट हैं, यानी इसके पोषक पौधे कौन-कौन से होते हैं। होस्ट प्लांट यानी ये जिससे पोषक प्राप्त करता है, जिसमें ये जो है वो प्रमुख रूप से पाया जाता है, वो कौन से प्लांट होते हैं। तो ये मुख्य रूप से जो है वो एक प्रकार के जो मालवेसी कुल के पौधे होते हैं, जिसके अंतर्गत कपास, भिंडी, अन्य पौधे होते हैं, उसका जो है वो प्रमुख कीट कहा जाता है। इसके अलावा जो है वो ये एक प्रकार से जो है वो कभी-कभी कंघी और दक्षिणी सन जो होता है तथा गुलखैरा जो होता है उसमें भी जो है उनके पौधे पर भी जो है वो देखा जो है वो गया है। इसके बाद बात करेंगे इसकी डिस्ट्रीब्यूशन की, यानी इसका जो है वो वितरण क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन। इसका जो वितरण होता है वो अलग-अलग क्षेत्रों में होता है। तो भारत में यह कीट सर्वप्रथम सन 1842 में बम्बई प्रांत के महाराष्ट्र में जो है वो पाया गया था और उत्तर प्रदेश इसके अलावा जो है उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, गुजरात तथा उत्तरी बिहार तथा अन्य कपास में बोए जाने वाले क्षेत्रों में ये मुख्य रूप से जो है वो पाया जाता है। तो भारत में सर्वप्रथम जो है वो जो Pink Bollworm था, कपास की जो है वो गुलाबी सूढ़ी थी, वो सन अट्ठारह सौ जो है वो आपका बयालीस ईस्वी में कहाँ मिला था? बम्बई के महाराष्ट्र में मिला था। यानी महाराष्ट्र में सबसे पहले जो है वो देखा गया था, जहाँ पर कपास की जो है वो खेती की जाती थी, वहाँ पर इस कीटों को जो है वो सबसे पहले आपका अट्ठारह सौ बयालीस ईस्वी में जो है वो देखा गया था। तो इसके अलावा जो है ये आपके अन्य कई राज्यों जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, आपके पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया, जो कॉटन के उत्पादन करने वाले प्रमुख राज्य होते हैं, वहाँ का ये जो वो मुख्य कीट जो है वो कहा जाता है और मुख्यतः जो है वो वहाँ पर जो है वो पाया जाता है। इसके अलावा जो है वो इसका जो क्षति एवं महत्व होता है, यानी इसका नेचर ऑफ डैमेज होता है, नेचर ऑफ डैमेज यानी क्षति एवं इसका क्या महत्व होता है। तो ये जो है कीट क्या करता है कि जाड़ों में यह बिनौलों के यानी कॉटन सीड्स के अंदर सूढ़ी अवस्था यानी लार्वी स्टेज में जो है वो लार्वी स्टेज में पड़ा होता है। कैसे पड़ा होता है? आपके शीत निष्क्रियता यानी हाइबरनेशन में, हाइबरनेशन में रहता है तथा इन्हीं बीजों के साथ साथ जो है खेत में जो है वो पहुंच जाता है। तो एक <clears throat> जब कीट जो है वो आपके ठंडी के दिनों में जब कीट जो है वो जब तापमान जो है काफ़ी कम हो जाता है ठंडी के दिनों में, तो जो कीट होते हैं जो जिस स्टेज में होते हैं वो बिल्कुल सुसुप्तावस्था में उनका जो शरीर होता है वो निष्क्रिय हो जाता है और निष्क्रिय होकर जो है वो अनएक्टिव हो जाते हैं, अक्रियाशील हो जाते हैं। और कहीं पर जैसे आपके पत्तियों के नीचे हो गया, बीजों में बीज हो गया, टहनियों के बीच में हो गया, या फिर जो है वो भंडारण गृह में हो गया, तो जहाँ पर भी वो रहते हैं जो है वो वो शीत निष्क्रियता इनएक्टिव स्टेज में जो है वो परिवर्तित हो जाते हैं, क्योंकि तापमान इतना कम होता है जिसके कारण जो है उनका जो रक्त होता है जिसको हीमोसील कहते हैं वो पूरी तरह से जम जाता है। तो रक्त जब जम जाएगा तो उनका शरीर जो है वो काम जो है वो नहीं करेगा। तो इस प्रकार से जो इस प्रकार की अवस्था होती है उसको हम हाइबरनेशन या शीत निष्क्रियता के नाम से जो है वो जानते हैं। तो ये क्या करते हैं, जाड़ों के दिनों में जो है वो शीत निष्क्रियता में चले जाते हैं, यानी हाइबरनेशन में जो है वो चले जाते हैं। कहाँ पर चले जाते हैं? कॉटन सीड्स के अंदर, यानी कॉटन सीड्स को क्या कहते हैं? बिनौला कहते हैं हिंदी में। तो वो जो कपास के बीज होते हैं यानी बिनौला या कॉटन सीड्स में जो है वो सुसुप्तावस्था में जो है वो पड़े रहती हैं। होता क्या है कि ये जो है वो कॉटन सीड्स को मुख्यतः जो है वो प्रभावित करते हैं। तो कॉटन सीड को जब ये अंदर से खोखला कर देते हैं तो उसके बीच में घुस करके रेशमी तागे से अपने आप को बांध लेते हैं और जो है वो हाइबरनेशन में इनएक्टिव स्टेज में जो है वो पड़े रहते हैं। और फिर जब हम अगले वर्ष जो है वो फसल जो है वो बोई जाती है, बीजों का प्रयोग हम बोने के लिए करते हैं, तो फिर से ये खेत में पहुंच जाते हैं और प्यूपा अवस्था में ये लार्वी अवस्था से प्यूपा अवस्था में परिवर्तित होकर के एडल्ट हो जाते हैं। और फिर जो एडल्ट होते हैं वो एग लेइंग करना जो है वो खेत में प्रारंभ जो है वो कर देते हैं। तो इस प्रकार से इनका जो है वो नेचर होता है। इसके अलावा जो है ये बीजों के साथ खेत में पहुंच जाते हैं और खेतों में यह जो है वो कृमिकोश, जैसा कि मैंने बताया कि जो है वो प्यूपा में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये जो है प्रौढ़ कीटों में परिवर्तित होकर जो है वो एग लेइंग शुरू कर देते हैं। और जो मादा होती है वो ग्रह कपास के पौधों में अंडा देना शुरू कर देती है। तो ये जो है जब ये इनकी जो लार्वी होती है वो आपका जो है आपके प्यूपा में कन्वर्ट हो जाती है। जैसे ही मान लीजिए सुसुप्तावस्था में पड़ी है बीज के अंदर और उन बीजों को जब हम खेत में बोते हैं तो जैसे ही हम खेत में बोते हैं वो जो लार्वी होती है वो प्यूपा में कन्वर्ट हो जाती है, यानी कृमिकोश में परिवर्तित हो जाती है। और प्यूपा में कन्वर्ट होने के बाद प्यूपा से जो है वो एडल्ट्स जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी प्रौढ़ हो जाते हैं। और प्रौढ़ जो आपकी फीमेल एडल्ट्स होती है, आपकी मादा एडल्ट्स होती है, वो एग लेइंग करना जो है वो पत्तियों के ऊपर जो नए पौधे उगते हैं उसमें अंडे देना जो है वो शुरू कर देती है। तो इस प्रकार से इनका डैमेज ऑफ नेचर होता है। इसके अलावा जो है वो कीट की केवल यह अवस्था हानिकारक होती है। तो जो इसकी मोस्ट जो है वो डैमेज स्टेज होती है, यानी मोस्ट डैमेज स्टेज जो होती है, most damage stage of pink bollworm, pink bollworm कौन होते हैं? Larvae stage. तो, तो सबसे ज़्यादा जो घातक अवस्था, हानिकारक अवस्था होती है Pink Bollworm इंसेक्ट की, वो कौन सी स्टेज होती है? लार्वी स्टेज होती है, जिसको हम सूढ़ी अवस्था नाम से जो है वो जानते हैं। ये सूढ़ी क्या करती है, यानी लार्वी क्या करती है, ये प्रारंभिक अवस्था में जो है वो सबसे पहले कोमल पत्तियों को जो है खाना प्रयोग करती है। कोमल पत्तियां हो गई, जो टहनियाँ हो गई, ब्रांचेस हो गई, और जो जो है कलियां हो गई, यानी जो कोमल बड्स होती हैं, एवं फूलों को, यानी जो फ्लावर्स होते हैं, एंथर्स होते हैं, उस पर जो है वो अपना जीवन निर्वाह जो है वो करती है। तो सबसे पहले जो लार्वी होती है वो जो कोमल भाग होते हैं, चाहे वो पत्तियां हों, चाहे वो टहनियाँ यानी ब्रांचेज हों, चाहे वो बड्स हों, चाहे वो फ्लावर हों, उसको जो है वो पहले खाना जो है वो शुरू कर देती हैं। और खाने के लिए क्या होता है कि इनके जो मुख होते हैं, इनको जो माउथ पार्ट होता है वो होता है बाइटिंग एंड चेविंग टाइप का। बाइटिंग एवं चेविंग टाइप का मतलब होता है काटने एवं चबाने वाले मुखांग। तो जो काटने वाले चबाने वाले मुखांग होते हैं वो सबसे पहले जो कोमल भाग होते हैं पौधों के, कॉटन की क्रॉप्स के उसको खाना जो है वो प्रारंभ कर देते हैं। इसके अलावा क्या होता है कि कोमल टहनियाँ में छेद करके जो है वो सुरंग बना लेते हैं। तो ये क्या करते हैं, इनका हैबिटेट कैसे होता है कि ये जो कोमल टहनियाँ होती हैं, कोमल जो शाखाएं होती हैं कपास की फसल की, उसमें जो है वो टनल्स का निर्माण कर लेते हैं, <coughs> उसमें जो है वो सुरंग बना लेते हैं। किस प्रकार से, जैसे आप मान लीजिए ये आपकी कॉटन की ब्रांच है, तो ये जो है वो जो कॉटन क्रॉप्स की जो है वो ब्रांचेज हैं उसमें जो है ये इस प्रकार से सुरंग का निर्माण कर लेते हैं और अंदर ही अंदर जो है वो आपके जो है वो कॉटन की फसल को जो है वो खाना जो है वो प्रारंभ कर देते हैं। तो जो टहनियाँ होती हैं उसके अंदर जो है वो ये प्रवेश कर जाते हैं और धीरे धीरे उसमें टनल्स का निर्माण करते हैं, सुरंग का निर्माण करते हैं और धीरे धीरे उसको खाना जो है वो प्रारंभ कर देते हैं। जिससे होता क्या है कि जो इनकी आपकी टॉप, जो टॉप ब्रांचेस होती हैं, जो टॉप पोर्शन होता है प्लांट्स का, यानी जो टॉप टहनियाँ होती हैं ऊपर की, वो मुरझा जाती हैं। बिल्कुल आप देखेंगे फसल में कि बिल्कुल लटकी हुई मुरझाई हुई जो आपको जो है वो दिखाई देंगे। तो इस प्रकार से जो है वो करेक्टर्स आपके फील्ड में जो है वो दिखाई पड़ते हैं। <coughs> इस प्रकार के सिम्टम्स आपको जो है वो प्लांट में जो है वो दिखलाई पड़ेंगे। ये आपकी बॉल्स है जिसमें छोटे छेद दिखाई दे रहे हैं, ये आपके फ्लावर्स हैं कॉटन के, इस प्रकार से जो है वो डैमेज दिखाई देते हैं। देखिए, और इस पे तमाम प्रकार के फंगस एवं बैक्टीरिया का भी असर जो है वो होने लगता है। इस प्रकार से जो है वो आपके जो बॉल्स का अंदर का जो बिनौला होता है उसको इस प्रकार से ये जो है खा करके प्रभावित कर देते हैं। इसके अलावा जो है वो गोले लगने पर सूढ़ियाँ उन पर आक्रमण करती हैं तथा छेद बना करके अंदर जो है वो घुस जाती हैं। और जब ये आपकी शाखाओं में यानी जो फुनगियाँ होती हैं, ब्रांचेज होती हैं, टॉप ब्रांचेज होती हैं, उसमें सुरंग बनाकर प्रवेश कर जाती हैं और उसको खाती हैं, जिससे फुनगियाँ जो है बिल्कुल मुरझाई हुई टूट जाती हैं। उसके बाद क्या होता है कि उस पहले ये फुनगियों को प्रभावित करती हैं और जब उन पे बाल लगती है, यानी जब कॉटन बॉल्स का निर्माण होता है, कॉटन गोले के रूप में उसके बॉल्स बनती हैं, तो उसमें भी जो है वो छेद करना प्रारंभ कर देती हैं। और जब कोमल जो बॉल होती है, जो मुलायम बॉल्स होती है, उसमें जो है वो छेद करती हैं, तो नॉर्मल छोटा सा छेद करती हैं, बिल्कुल सूक्ष्म जो है दिखाई देता है, और छेद करके अंदर जो है प्रवेश कर जाती हैं। और अंदर से क्या होता है कि जब बॉल की वृद्धि होती है, जब बॉल बढ़ने लगती है, तो वो छेद धीरे धीरे जो है भर जाता है। आपको देखने से पता ही नहीं चलेगा कि इसमें कोई किसी जो है वो सूढ़ी का जो है वो अटैक हुआ है। <coughs> जबकि सूढ़ी क्या होती है, वो अंदर ही अंदर जो है वो जो कॉटन के सीड्स होते हैं उसको खाना जो है वो खा करके नष्ट कर देती है। तो इस प्रकार से, और जब बड़ी बॉल में इनका अटैक होता है, जो बड़ी बॉल हैं उसमें जब ये प्रवेश करते हैं तो उसमें छिद्र ज़्यादा बड़े दिखाई देते हैं और वो आपको जो है स्पष्ट दिखाई देगा कि इसमें कीट का प्रभाव जो है हुआ है। और ये क्या करते हैं, अंदर ही अंदर बीजों को जो है वो खा जाते हैं, जिससे जो है वो बॉल कम समय में ही फट जाती है और फटने के बाद जो है वो कई प्रकार के जो है वो उसमें कवक बैक्टीरिया का जो है प्रभाव हो जाता है, जिससे उसमें रोगग्रसित बॉल हो जाती है। और जो इस प्रकार की रोगग्रसित बॉल हो जाती है उसमें तमाम प्रकार के जो है वो जो कॉटन्स होती है, जो कपास होती है, वो लेस क्वालिटी का बनता है, यानी उसकी गुणवत्ता जो है वो कम होती है, वो गुणवत्तापूर्ण जो है वो रेशे का निर्माण नहीं हो पाता है, जिससे किसानों को काफ़ी जो है वो नुकसान उठाना पड़ता है। तो इसके अलावा क्या होता है, दो बिनौलों खोखा भर के उन्हें रेशम के धागे से बढ़कर उन्हें के अंदर रहती हैं और रोगग्रसित गोले के समय जो है पहले खिल जाती हैं। तो इस प्रकार से जो कॉटन सीड्स होता है उसको ये खाती हैं और उससे क्या होता है कि जो बॉल्स होती हैं वो रोगग्रसित हो जाती हैं और वो समय के पहले ही जो है वो खुल जाती हैं। तो समय के पहले खुल जाती हैं, तमाम प्रकार के उन पे पैथोजेंस का अटैक होता है, जिससे वो रोगग्रसित भी जो है वो हो जाती हैं। इस प्रकार से आप देख रहे होंगे कि जैसे ये बॉल्स आपको दिख रही है तो बॉल जो है वो जैसे ही इसमें आपके Pink Bollworm का अटैक हो रहा है तो ये जो है वो पहले से ही जो है वो ओपन हो जा रही है, यानी बॉल पहले से ही खुल जा रही है, जिसमें तमाम प्रकार के फंगस बैक्टीरिया का इस पर अटैक हो रहा है। और ये जो इससे जो जो कॉटन है ये आपकी गुणवत्ता परक नहीं हो पा रहा है, यानी कई प्रकार के रोग से जो है वो प्रभावित हो जा रहा है, जिससे ये जो है वो लेस क्वालिटी का कारकन जो है वो बन रहा है। और दूसरी इमेज में आप देखेंगे किस प्रकार से ये जो है कॉटन को जो है वो प्रभावित करते हैं। आप इसमें देखे देख रहे होंगे कि ये Pink Bollworm किस प्रकार से अटैक कर रहा है और तमाम प्रकार के इसमें जो है वो फंगस बैक्टीरिया भी असर कर रहे हैं। और इस प्रकार से जो कॉटन बन रहा है, जो इसका रेशा बन रहा है, वो कम गुणवत्ता वाला बन रहा है, यानी लेस क्वालिटी का बन रहा है, जिससे जो है वो अच्छे कल जो है धागे का निर्माण नहीं होगा। साथ साथ जो है जो इसकी जो मार्केट वैल्यू होगी वो एकदम कम हो जाती है, जिससे फार्मर्स को काफ़ी जो है वो नुकसान जो है वो झेलना पड़ता है। इसके साथ साथ जो है वो गोलक छेद होने दूसरे सूक्ष्म जीवों का अटैक होता है। इस प्रकार से बिनौला उगने की क्षमता जो है, तेल की मात्रा भी जो है वो कम हो जाती है, यानी जो है वो इसके प्रभाव से जो है वो जो आपके कॉटन सीड्स होते हैं उनके उगने की क्षमता कम हो जाती है, यानी कॉटन सीड्स के जो है वो जो एम्ब्रियो होता है, भ्रूण होता है, उसको जो है ये कीट जो है वो खा करके नष्ट कर देता है, जिससे हम उस कॉटन इस रोग इस कीट से ग्रसित जो बीज होता है उसको अगर हम बोने के लिए प्रयोग करते हैं तो उसकी अंकुरण क्षमता जो है वो कम होती है। इसके अलावा क्या हो जाता है, जो आपका बिनौला होता है, कॉटन सीड्स होता है, उसमें जो तेल की क्षमता होती है यानी ऑयल परसेंटेज जो होता है वो भी जो है वो कम हो जाता है। इसके बाद क्या होता है, ये कीट का प्रकोप जो है वो अमेरिकन कपास में अधिक होता है, यानी जो अमेरिकन कॉटन होता है उसमें जो है इसका प्रकोप जो है वो ज़्यादा देखा गया है। इसके द्वारा अनुमानित क्षति लगभग 25 से 50 परसेंट तक जो है वो देखी गई है। लगभग नॉर्मल इससे जो नुकसान होता है वो 25 से 50 होता है, प्रतिशत होता है, लेकिन कभी कभी अगर अधिक मात्रा में इसका प्रकोप ज़्यादा हो गया तो फसल में लगभग जो है वो 80 से 90 परसेंट जो है वो फसल जो है वो प्रभावित जो है वो हो सकती है। इसके अलावा जो है वो इसका जीवन इतिहास कैसा होता है, लाइफ साइकिल इसका कैसा होता है। इस कीट के जीवन चक्र में चार अवस्थाएं होती हैं। कितनी अवस्थाएं होती हैं? चार अवस्थाएं पाई जाती हैं। ये अवस्था कौन कौन सी होती हैं? एग, लार्वी, प्यूपा और एडल्ट। एग, लार्वी, प्यूपा और एडल्ट, यानी आपकी अंडा, सूड़ी और कृमिकोष तथा प्रौढ़ की अवस्था जो है वो होती है। तो इसमें जो है वो किस प्रकार का मेटामॉर्फोसिस होता है? कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है। इसमें जो है कंप्लीट लाइफ साइकिल होती है। एड, एग, एग्स होते हैं, लार्वी होते हैं, प्यूपा होते हैं और होते हैं एडल्ट। तो इस प्रकार से जो है वो इनका जीवन चक्र जो होता है वो कंप्लीट लाइफ साइकिल होता है, जिसमें एक लार्वा, प्यूपा और एडल्ट चार अवस्थाएं जो है होती हैं। तो इस प्रकार से जो है आप इमेज में भी देख पा रहे होंगे, जैसे ये जो है वो एग स्टेज हो गया, ये हो गया आपका लार्वा और दूसरा हो गया प्यूपा और ये हो गया आपके एडल्ट्स हो गए। तो इस प्रकार से जो है वो इसमें चार अवस्थाएं जो है होती हैं। एग जो होते हैं वो तीन से सात दिनों में जो फीमेल्स होती हैं वो तीन से सात दिनों में एग लेइंग करती हैं और लगभग पाँच से छः दिनों में जो है वो एक जो है वो आपके लार्वी में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी एग से जो है वो लार्वी निकलते हैं। इसके बाद जो है लार्वी जो होती है उसका जीवन काल होता है लगभग आठ से चालीस दिनों का होता है। उसके बाद लार्वी जो है प्यूपा में कन्वर्ट हो जाती है और प्यूपा जो है छः से बीस दिन का उनका जीवन काल होता है और एडल्ट जो होते हैं उनका जो जीवन काल होता है वो सात से नौ दिन का जो है वो होता है। तो इस प्रकार से जो है वो इनकी चार अवस्थाएं होती हैं। इसको जो है कंप्लीट लाइफ साइकिल जो है वो कहते हैं। इसका जो जीवन चक्र होता है यानी टोटल लाइफ साइकिल जो इसका होता है वो होता है आपका जो है वो पैंतालीस से लेकर के पचासी डेज का, यानी जो इनका पूरा जीवन चक्र होता है, जो कंप्लीट लाइफ साइकिल होती है वो लगभग पचासी से लेकर के सॉरी पैंतालीस से लेकर के पचास दिनों पचासी दिनों तक जो है वो होती है। इसमें जो एक अवस्था होती है प्रौढ़ मादा कीट जो है वो मेटिंग के पश्चात जो है वो एक दिन एक से दो दिन के बाद जो है एग लेइंग करती है और तथा मई के महीने में जो है वो मई के महीने में ज़्यादातर जो है वो एग लेइंग करती है। किस महीने में? मई के महीने में। और जो है एग लेइंग जो है वो सबसे पहले जो है वो कोमल पत्तियों, टहनियों और कलियों, फूलों और गोले पे अंडा जो है वो देती है। तो जो फीमेल्स होती है वो जो है एग लेइंग लगभग एक सौ दो दिनों के पश्चात जो है वो जो एडल्ट होते हैं, एडल्ट जो है एक से दो दिनों के पश्चात जो है वो एग लेइंग करना जो है वो प्रारंभ कर देते हैं।
एग्स जो देती हैं वो कोमल पत्तियों पर, कोमल टहनियों पर, फूलों पर और ब्रांचेस पे जो है वो एग लेइंग जो है वो करते हैं। इसके अलावा जो है वो अंडे अलग अलग दिए जाते हैं। एक मादा द्वारा जो है वो लगभग जो है वो अंडों की संख्या अलग अलग प्रांतों में भिन्न भिन्न होती है, तो लगभग 300 अंडे जो है वो देती हैं। एक जो फीमेल्स होती है वो अपने जीवन काल में जो है वो लगभग 300 अंडे तक जो है वो देती है। इसके अलावा जो है वो ए, उससे सूढ़ी निकलती हैं। सूढ़ी जो होती है वो सफ़ेद कलर की, पहले जो है वो सफ़ेद रंग की होती है, काले सिर वाली होती है, जो कि बाद में जो है वो आपके पिंक कलर यानी गुलाबी कलर में जो है वो परिवर्तित हो जाती है। तो जो सूढ़ी अवस्था होती है ये जो है वो जब एक से जो है सूढ़ियाँ निकलती हैं तो पहले सफ़ेद रंग की होती हैं, फिर जो है वो आपकी जो है वो उनका जो सर होता है, सिर होता है, हेड होता है, वो काले रंग का होता है, फिर धीरे धीरे जो है वो आपके जो है वो पिंक कलर में परिवर्तित जो है वो हो जाती है। इसके अलावा जो है वह प्रारंभ में इसकी लंबाई जो है वो एक एम एम की होती है और पूर्ण विकसित होने पर जो है वो तेरह एम एम की जो है वो हो जाती है। इसकी जो है वो पूर्ण विकसित जो सूढ़ी होती है तथा दो एम एम चौड़ी जो है वो हो जाती है। जो पूर्ण विकसित होने के बाद जो है वो ये तीन बार त्वचा निर्मोचन करती हैं। ये जो है आपका जो मॉर्फोसिस करती हैं वो तीन बार जो है वो त्वचा निर्मोचन यानी मॉल्टिंग की क्रिया जो है वो करती हैं। तो ये जो त्वचा निर्मोचन करती हैं यानी अपनी ओल्ड स्किन को छोड़ती हैं और न्यू स्किन को जो है वो धारण करती हैं। इसका जीवन काल जो होता है वो दो प्रकार के होने वाले जीवन चक्र पर जो है वो निर्भर करता है। तो इसका जो लाइफ साइकिल होता है वो एक प्रकार से जो है वो दो प्रकार से जो है वो होता है। एक प्रकार से वो क्या होता है, एक अल्प जीवन काल होता है यानी शॉर्ट लाइफ साइकिल, और दूसरा होता है लॉन्ग लाइफ साइकिल यानी दीर्घ जीवन काल। तो जो आपकी Pink Bollworm होती है उसमें दो प्रकार का जीवन चक्र होता है, एक शॉर्ट लाइफ साइकिल और दूसरा होता है लॉन्ग लाइफ साइकिल। तो क्या होता है शॉर्ट लाइफ साइकिल, किस प्रकार से होता है? तो इस प्रकार से क्या कहते हैं कि जीवन काल जो है वो लेपिडोप्टेरा कीटों की तरह जो है वो होता है, जो कि जो है वो 10 से लेकर 30 दिनों का जो है होता है। और इसके अलावा जो है वो दीर्घ जीवन काल जो होता है वो शीत निकृष्टता में होता है यानी हाइबरनेशन में होता है। हाइबरनेशन में जो होता है इसका जीवन काल जो है वो एक वर्ष तक जो है वो लेकर के दो वर्ष तक भी जो है वो हो सकता है। तो आपको मैं थोड़ा सा समझाऊंगा कि जो अल्प जीवन काल होता है वो नॉर्मल जैसे लेपिडोप्टेरा गण के जो कीट होते हैं उनका जो जीवन काल होता है लगभग 25 से 30 दिनों का जो जीवन काल होता है, ठीक है, तो वो होता है। और इसके अलावा जो दीर्घ जीवन काल यानी लॉन्ग लाइफ साइकिल जो इनकी होती है वो लगभग एक वर्ष से दो वर्ष तक जो है वो होती है। तो एक वर्ष से दो वर्ष तक जो है वो लॉन्ग लाइफ साइकिल किसके द्वारा होती है, वो होती है आपका जो है वो हाइबरनेशन के द्वारा। किसके द्वारा? हाइबरनेशन हाइबरनेशन के द्वारा। तो हाइबरनेशन क्या होता है? हाइबरनेशन जो है वो उसको हिंदी में कहते हैं शीत निष्क्रियता। तो शीत निष्क्रियता क्या होता है कि जैसे क्या होता है कि जब कीट जो है वो शीत निष्क्रियता जो होती है वो इनएक्टिव स्टेज होती है। जब तापमान काफ़ी कम हो जाता है तो शरीर का तापमान जब कम हो जाता है, जब वातावरण का तापमान कम होगा तो शरीर का टेम्परेचर भी कम हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, इंसेक्ट का जो ब्लड होता है जिसको हीमोसील कहते हैं, वो जो है वो उसकी क्रियाशीलता कम हो जाती है, यानी जो ब्लड होता है उसका सर्कुलेशन जो है रुक जाता है, ब्लड जो है वो क्लॉट होने लगता है, जिससे इंसेक्ट जो होता है वो इनएक्टिव हो जाता है। और जब इनएक्टिव हो जाता है तो उसकी क्रियाशीलता कम हो जाती है और वह जो है वो घास फूस के अंदर, पत्तियों के अंदर, टहनियों के बीच में, बीजों के बीच में या फिर ब्रांचेस के बीच में वो जो है वो हाइबरनेशन यानी शीत निष्क्रियता में जो है वो चला जाता है। तो हाइबरनेशन में काफ़ी दिन तक जो है वो बना रहता है। तो इस प्रकार से क्या होता है कि जो cotton cotton pink bollworm होता है, इसमें क्या होता है कि ये क्या करती है, जो सूंडी होती है वो बीजों को खाती है, यानी बिनौले के अंदर जो है वो छिद्र करके उसको जो है अंदर अंदर खोखला कर देती है और दो बीजों को आपस में जोड़ करके एक पिंक कलर के धागे से जो है वो अपने आप को बंद कर लेती है। और क्या होता है कि ये बीज जो है वो हम जब हार्वेस्टिंग करते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, हार्वेस्टिंग करते हैं, उसके बाद हम ग्रे, ग्रेनरी में, गोदाम में इसको स्टोर कर देते हैं, तो वहाँ पर ये गोदाम में जो है वो ये सूंडियाँ जो है वो पहुँच जाती हैं। और फिर क्या होता है, जब अगले वर्ष जो है हम इनके बीजों को बोने के लिए प्रयोग करते हैं, उस समय भी जो है वो ये जीवित अवस्था में सूंडी जो है उनके बीजों पे पड़ी रहती हैं सुसुप्तावस्था में, यानी शीत हाइबरनेशन में। फिर जब इनको बीजों को हम बोते हैं तो ये खेत में जो है वो पहुंच जाते हैं और खेत में पहुंचने के बाद जो है वो इनकी सूंडियाँ जो है वो एक्टिव हो जाती हैं और एक्टिव होने के पश्चात जो है ये प्यूपा में कन्वर्ट हो जाती हैं और प्यूपा में कन्वर्ट होने के पश्चात जो है वो जब फसल जो है वो प्यूपा में कन्वर्ट होने के बाद ये फिर जो है एडल्ट में कन्वर्ट हो जाती हैं और जब एडल्ट में कन्वर्ट हो जाती हैं तो जो फीमेल एडल्ट्स होती हैं वो जो है वो एग लेइंग करना जो है वो प्रारंभ कर देती हैं छोटे छोटे पौधों पे। तो छोटे पौधों पे जो कोमल भाग होते हैं उस पे एग लेइंग करती हैं, फिर एग से जो है वो लार्वी निकलती हैं, लार्वी जो है वो धीरे धीरे इसको खाना जो है प्रारंभ कर देती हैं। तो इस प्रकार से जो हाइबरनेशन स्टेज होती है यानी दीर्घ अवस्था होती है वो काफ़ी दिनों तक जो है वो बढ़ जाती है। यानी जो शीत ऋतु में चले जाते हैं, बीज में जाते हैं, भंडारण में पहुंच जाते हैं, फिर भंडारण में काफ़ी दिन तक ये पड़े रहते हैं, फिर अगले वर्ष जब बोते हैं तब तक ये जो है वो जीवित अवस्था में पड़े रहते हैं। इसी को इनका दीर्घ जीवन काल जो है वो कहते हैं। तो अल्प दीर्घकाल और जी दीर्घ आपका शॉर्ट और लॉन्ग आपका जो इनका लाइफ साइकिल पीरियड होता है वो आपको जो है वो समझ में आ गया होगा। इस प्रकार से इनका जो है वो लॉन्ग लाइफ साइकिल जो है वो हो जाता है। कई प्रकार से कभी हम जब कॉटन सीड्स को जो है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं तब भी इनको, इनका जो है वो एक देश से दूसरे देश में जाने का खतरा जो है वो बना रहता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट यानी हम जब आयात निर्यात करते हैं, किसी अपने बीज को जो है वो विदेशों में भेजते हैं या विदेशों से हम अप, अपने देश में जो है वो कॉटन के सीड्स को जो है वो मंगवाते हैं, तो उसमें जो है वो इस प्रकार के जो इंसेक्ट होते हैं, आपके कॉटन बॉल वार्म जैसे हो गया, आपका Pink Bollworm हो गया, इस प्रकार के इंसेक्ट का आने का जाने का खतरा जो है वो अधिक होता है। इसीलिए आपके जो लीगल, लीगल रूप से जो है वो वैधानिक नियंत्रण जो है इसमें जो है वो ज़्यादा ध्यान देने योग्य जो है वो बातें रहती हैं। तो जो आपके फाइटोसैनिटरी डिपार्टमेंट होते हैं वहाँ पर इसको जो है वो लैब्स में चेक किया जाता है, तभी इनको हम अपने देश से दूसरे देश या फिर वो दूसरे देश से अपने देश में जो है वो मंगाते हैं। तो वहाँ पर भी जो है इसकी रीचेकिंग जो है वो की जाती है कि कहीं पर जो है ये कीट बीजों में छिप करके तो कहीं जो है वो चला तो नहीं जा रहा है या फिर विदेशों से जो है हमारे यहाँ तो नहीं आ रहा है। तो ये जो है फाइटोसैनिटरी डिपार्टमेंट जो है इसको चेकिंग जो है वो करता है। इसके अलावा जो है वो इसका जो प्यूपावस्था होती है वो जो है सूड़ी कोशावस्था बदलने के लिए जो है वो गोलों अथवा बीजों से बाहर निकल आती है और तथा सूखी पत्तियों अथवा भूमि के अंदर जो है वो कोशावस्था में बदल जाती है। तो जो इसकी सूड़ी अवस्था होती है यानी लार्वी स्टेज होती है, वो जब तीन से चार बार त्वचा निर्मोचन कर लेती है, मॉल्टिंग क्रिया कर लेती है, तो जो मैच्योर लार्वी होती हैं वो जो है वो आपके कॉटन बॉल्स जो है वो निकल करके जब उसको खा करके नष्ट कर देती हैं तो बाहर निकल आती हैं और ज़मीन में जो है वो सूखी पत्तियों के ऊपर जो है वो घास भूस पे जो है वो प्यूपा अवस्था में प्यूपेशन में कन्वर्ट जो है वो हो जाती हैं। और कृमि कोश जो है वो किस कलर के होते हैं, भूरे रंग के पतले कोए में बंद रहता है। इसकी लंबाई जो है वो लगभग छः एम एम की जो है होती है। तो ये जो है वो एक प्रकार के भूरे रंग के होते हैं और एक प्रकार के जो है वो कोकून में जो है वो बंद होते हैं। इनकी लंबाई जो होती है छः एम एम होती है और चौड़ाई लगभग दो दशमलव छः एम एम की जो है वो होती है। इसके अलावा जो है जो एडल्ट्स होते हैं ये जो है वो कीट लगभग सात एम एम के जो है वो लंबे होते हैं, इनके जो एडल्ट्स होते हैं। और इनका विंग वेनेशन होता है यानी आपका पंख विस्तार होता है जिसको हम विंग वेनेशन के नाम से जानते हैं, विंग वेनेशन। तो इनका जो विंग वेनेशन होता है वो सोलह एम एम का होता है तथा शरीर जो है, शरीर का रंग जो है वो गहरा भूरा होता है, एंटीनी धागाकार तथा मुखांग जो है वो साइफनाकार जो है वो होते हैं। इसके अलावा जो है वो जो इनके पंख होते हैं वो दो जोड़ी होते हैं यानी टू पेयर्स ऑफ विंग्स जो है इसमें पाए जाते हैं। और इनके सिरे पर जो है वो नुकीले हो रंग के जो पंख जो है वो सिरे पर नुकीले होते हैं। इसके अतिरिक्त दोनों जोड़ी जो है पंख बाहरी किनारों पर लंबे हल्के भूरे रंग के बाल जो है वो दिखलाई पड़ते हैं। इस प्रकार से हम एडल्ट को जो है वो आइडेंटिफाई जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो जब जाड़े के दिनों में प्रौढ़ कीट जो है वो मर जाते हैं, यानी तो मादा कीट जो है वो छप्पन दिनों तक जो है और नर बीस दिनों तक जीवित जो है वो रह सकते हैं। साधारण दशाओं में कीट का जीवन चक्र जो होता है वो बाईस से लेकर सतहत्तर दिनों में पूरा हो जाता है तथा जो है जबकि दीर्घकाल के जीवन चक्र में उत्तर जो है वो लगभग साढ़े तीन महीने तक जो है वो लग जाते हैं और साधारण रूप से एक वर्ष में चार से छः पीढ़ियाँ जो है वो मिलती हैं। तो ये जो है वो आपके <clears throat> इनका जो टोटल लाइफ साइकिल होता है वो अलग अलग होता है। जो शॉर्ट डेज पीरियड होता है दस से तीस दिनों का होता है, जो लॉन्ग डे पीरियड होता है वो अधिकतम जो है एक से दो वर्ष का जो है वो हो सकता है। और तथा इनका जो जनरेशन होती है ये जो है लगभग चार से छः जनरेशन एक जाल में जो है वो होती हैं। इसकी बात आती है, अब नियंत्रण की बात आती है कि किस प्रकार से हम आपके Pink Bollworms को जो है वो नियंत्रित करेंगे फील्ड पे लेवल पे। तो इनको किस प्रकार से नियंत्रण करेंगे, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि बीजों को बोने से पहले जो है वो गर्मियों के दिनों में धूप में अच्छी तरह से सुखा लेना चाहिए, यानी सन ड्राइंग जो आपके सोलर ट्रीटमेंट होता है, seed solar treatment, it is the very important methods of the treatment of the very very pest and diseases control. तो सोलर ट्रीटमेंट काफ़ी महत्वपूर्ण होता है कई प्रकार के रोगों एवं कीटों से आपके बीजों को बचाने के लिए। तो जब आपका अप्रैल मई जून के महीने में जब तापमान काफ़ी अधिक होता है तो आपके जब धूप काफ़ी तेज़ होती है उस समय क्या करना चाहिए, इन बीजों को जो हमारे बीज हैं कॉटन के, इसको अच्छे प्रकार से जो है वो फर्श पे जो है वो सुखाना चाहिए। सुखाने से क्या होता है कि जो इनके जो खोखले भाग होते हैं जहाँ पर ये सूढ़ी अवस्था में छिपे रहते हैं, वो जो है वो जब तेज़ धूप के संपर्क में आते हैं तो वो सब जो है वो नष्ट हो जाते हैं। इसके अलावा जो है वो हम अगर इनको हमको सूर्य की रोशनी में सोलर ट्रीटमेंट इसको नहीं कर सकते हैं तो हम आर्टिफिशियल रूप से, कृत्रिम रूप से जो हमारे सोलर हीटर होते हैं या फिर लाइट हीटर होते हैं, इस पर 104 फ़ारेनहाइट तक जो है वो गर्म करके लेना चाहिए, ताकि जो है जो सुसुप्तावस्था में यानी जो सूड़ियाँ हैं वो नष्ट किया जा सके। <coughs> यानी अगर कृत्रिम रूप से जो आपके हीटर हैं, इलेक्ट्रिक हीटर हैं, उस पर लगभग 104 डिग्री फ़ारेनहाइट पे जो है इनको हमको सुखा लेना चाहिए। और जो सुसुप्तावस्था में इनएक्टिव स्टेज में जो आपकी लार्वी पड़ी हुई हैं बीजों के अंदर, वो सब जो है पूरी तरह से नष्ट हो जाएं, जिससे इनका हम प्रोटेक्शन जो है वो फसल पे इसका नियंत्रण जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो बीजों को बोने से पहले जो है वो मिथाइल ब्रोमाइड के ध्रुमकों से तीन से तीन दशमलव पाँच किलोग्राम प्रति सौ घन मीटर बीज की दर से 24 घंटे तथा एल्युमिनियम फास्फाइड की जो है वो 45 टेबलेट। तो कई प्रकार के बीजों को बोने से पहले जो मिथाइल ब्रोमाइड होता है तथा एल्युमिनियम फास्फाइड होता है उससे जो है वो फ्यूमिगेंट्स करना चाहिए, यानी धूमित करना चाहिए। फ्यूमिगेंट्स क्या होता है, जब हम कुछ रसायन ऐसे हैं जैसे आपका एल्युमिनियम फास्फाइड हो गया, आपका मिथाइल ब्रोमाइड हो गया, उसको हम भंडारण गृह में जो है वो धुआं करते हैं, उनको आग के साथ जलाकर फ्यूमिगेट करते हैं और उनके धुआं से जो है वो धुआं जब पूरे कमरे में फैल जाता है, यानी क्लोज एरिया में फैल जाता है, जहां पर हम अनाज को रखे हुए होते हैं, वहां पर जब हम फ्यूमिगेट करते हैं, धुआं करते हैं, तो वो जो है हवा में फैल करके जो इंसेक्ट होते हैं, कीट के जो है वो श्वसन तंत्र में वो हवा प्रवेश जब करती है तो ये जो है जो विषाक्त रसायन होते हैं ये श्वसन तंत्र में जा करके शरीर के जो विभिन्न अंग होते हैं उसको जो है वो नष्ट कर देते हैं, जिससे वो कीट जो है वो मर जाता है और हमारे बीज जो होते हैं, हमारे बीज को जो है वो प्रोटेक्शन प्रदान होता है इस इंसेक्ट से। तो इन प्रकार के कीटों को जो है इस प्रकार के जो रसायन हैं उसको जो भंडारण गृह है जहाँ पे हम कॉटन के सीड्स को स्टोर करके रखते हैं वहाँ पर इसको जो है वो फ्यूमिगेट यानी प्रधूमित जो है वो करना चाहिए। इसी प्रकार से एल्युमिनियम फास्फाइड के जो है वो लगभग 45 गोलियों को जो है वो 100 घन मीटर जो है वो एरिया में एक सप्ताह तक जो है वो उपचारित करके बोने पर प्रभावकारी नियंत्रण जो है वो मिलता है। तो अगर हम बीजों को बोने से पहले ये जो हमने रसायन बताए इससे फ्यूमिगेट कर देते हैं, इनका धुआं कर देते हैं, तो इस प्रकार के जो कीट होते हैं जो बीज के अंदर छिपे होते हैं वो मर जाते हैं और फसल को सुरक्षा प्रदान होती है और उसको हम जो है बोते हैं तो इन प्रकार के कीटों का प्रभाव फसल पर जो है वो नहीं हो पाता है। इसके अलावा जो है वो खेत में गिरी जो पत्तियां हैं, फूलों गोलों आदि को इकट्ठा करके जो है वो नष्ट कर देना चाहिए। तो जो रोगग्रसित जो है वो अगर खेत में जो है वो जो तमाम प्रकार के खरपतवार हैं, पत्तियां हैं, उसको जो है वो कलेक्ट करके जो है वो जला देना चाहिए कि अगर उसमें एक लार्वा प्यूपा छिपे हुए हैं तो वो सब जो है वो नष्ट हो जाना चाहिए। यदि आपको खेत में जो है वो रोगग्रसित पत्तियों के अवशेष यानी गोले दिखाई दे, बॉल्स दिखाई दे, कॉटन के टूटे फूटे सूखे दिखाई दे, तो उसको तुरंत कलेक्ट करके जो है वो नष्ट कर देना चाहिए। इस प्रकार से इससे हम कीट से प्रोटेक्शन जो है फसल को प्रदान कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो कीट से जो ग्रसित गोले हैं यानी बॉल्स हैं, जो आपके कॉटन बॉल्स हैं, जो आपके कॉटन बॉल्स हैं उसको जो है वो कलेक्ट करके नष्ट कर देना चाहिए, पौधों से तोड़ करके इकट्ठा करके जो है वो नष्ट कर देना चाहिए। तो जो अगर आपको, आपको पौधे के अंदर जो है वो पेड़ में जो है वो कॉटन जो क्रॉप है उसमें उसकी जो टॉप पोर्शन होता है, जो उसकी टहनियाँ होती हैं, जो उसको अपर ब्रांचेस होती हैं, अगर वो मुड़ी, मुड़ी हुई, मुरझाई हुई, सूखी हुई दिखाई देती हैं, या फिर जो कॉटन बॉल्स हैं वो रोगग्रसित, कीटग्रसित जो है वो दिखाई देती हैं, तो तुरंत उसको जो है वो तोड़ करके कलेक्ट करके जो है वो नष्ट कर देना चाहिए, जिससे जो है इनकी सूड़ियाँ जो है वो नष्ट हो जाती हैं और एडल्ट में कन्वर्ट नहीं होती हैं और इनकी संख्या जो है वो कम हो जाती है। इसके साथ साथ जो है वो कपास बोने से पहले सभी अन्य संबंधित पोषक पौधों को काट कर साफ जो है वो कर देना चाहिए। तो कपास की बुआई करने से पहले जो अन्य प्रकार के खरपतवार हैं, मालवेशी कुल के जो अन्य पौधे हैं, उसको काट करके जो है वो नष्ट कर देना चाहिए, जिससे अन्य पौधों से ये कीट जो है वो पोषक जो है वो ग्रहण जो है वो ना कर पाए। इसके अलावा जो है वो जुलाई से लेकर के सितंबर के महीने में जिस समय कीट ज़्यादा सक्रिय रहता है, निम्नलिखित दवाओं को जो है वो प्रयोग जो है वो करना चाहिए। तो जब कीट का प्रभाव ज़्यादा हो जाए, कीट की सक्रियता ज़्यादा हो जाए, यानी कंट्रोल की स्थिति में ना रहे, तो उस समय जो है वो कई प्रकार के रासायनिक दवाएं हैं, इसको उचित मात्रा में पानी में मिला करके प्रति हेक्टेयर की दर से जो है पौधों में भागों को अच्छी तरह से उपचारित जो है वो करना चाहिए। तो कौन-कौन सी दवाएं हैं, जैसे थायोमिटान हो गया 25 EC, उसको जो है वो 1.00 लीटर पानी में जो है वो 1.00 लीटर की मात्रा को जो है वो एक उचित पानी में मिला करके जो है वो देना चाहिए। इसी प्रकार इंडोसल्फान 35 EC हो गया, इसकी जो है वो 2.500 लीटर मात्रा को जो है वो इस्तेमाल जो है वो करना चाहिए। फेनोट्रिथियान हो गया 50 EC, इसकी 3.00 लीटर मात्रा को जो है फसल में प्रयोग करना चाहिए। कार्बारिल जो हो गया 50% जो है वो आपकी जो धूल चूल होता है उसको जो है वो 2.50 किलोग्राम दर से जो है वो फसल में तो आपको प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा जो है वो कुछ प्राकृतिक शत्रु हैं जो आपके जो है वो परोपजीवी हैं, आपके, आपके जैसे आपके इंसेक्ट पैरासिटाइट्स, आपके इंसेक्ट पैरासिटॉइड्स, आपके इंसेक्ट प्रेडिएटर्स, आपके जो है वो आ, एक लार्वल पैरासिटॉइड्स, आपके जो है वो इंसेक्ट पैरासिटॉइड्स, एक्स पैरासिटॉइड्स। तो कई प्रकार के जिसके प्राकृतिक शत्रु हैं, जिसको हम प्रेडिएटर और पैरासाइट्स के नाम से जानते हैं, वो भी जो है वो यानी आपके एग पैरासिटॉइड्स होते हैं, लार्वल पैरासिटॉइड्स होते हैं और कई प्रकार के परभक्षी कीट होते हैं जो जो इनकी संख्या को जो है वो कम कर देते हैं। तो कई प्रकार के जो परभक्षी कीट होते हैं, जैसे आपका लेडी बर्ड बीटल हो गया, कई प्रकार के लेस विंग्स हो गए, आपके प्रेइंग मैंटिड्स हो गए, ये जीव क्या करते हैं, इन प्रकार के कई सूक्ष्म जीवों को खा करके अपना जो है वो होस्ट बना लेते हैं, अपना पोषक बना लेते हैं, जिससे उनकी संख्या को जो है वो नियंत्रित करते हैं। इसी प्रकार से कई प्रकार के लार्वल पैरासिटॉइड्स होते हैं आपके, जो परजीवी के रूप में जो है वो इनके अंडे पर जो है वो प्रभाव जो है वो दिखाते हैं। कई प्रकार के लार्वल पैरासिटॉइड्स होते हैं जो इनके लार्वी पे परजीवी के रूप में जो है वो पोषक प्राप्त करते हैं, वो इनकी संख्या को जो है वो नियंत्रित जो है वो कर लेते हैं और इनकी संख्या को खेत में जो है वो कम कर देते हैं। तो ऐसे जो है वो जो नेचुरल एनिमीज़ हैं, हमारे प्राकृतिक शत्रु हैं, उनको जो है वो ज़्यादा मात्रा में रियरिंग करके हम इनको खेतों में जो है वो छोड़ना चाहिए, जिससे इनकी संख्या को जो है वो कम कर सकें। तो ये कौन-कौन से जो है वो आपके नेचुरल एनिमीज़ हैं, जैसे आपके जो है वो आपके ट्राइफ्लिस पेक्टिनोफोरेई है, या आपके अंड परजीवी होते हैं, यानी आपके जो है वो एग पैरासिटॉइड्स होते हैं, एक्स पैरासिटॉइड्स। जो आपके अंड परजीवी होते हैं वो होते हैं ट्राइफ्लिस पेक्टिनोफोरेई। इसी प्रकार से माइक्रोबैक्रान लिफ्रॉई जो होता है वो डीएजी होता है, वो भी आपके जो है वो एग पैरासिटॉइड जो है वो होते हैं। इसके बाद जो होता है माइक्रोबैरिकॉन ग्रीनई होता है, ये आपका जो है वो शिशु तथा शिशु पर परजीवी होता है, यानी आपका लार्वल परजीवी, लार्वल पैरासिटॉइड्स होता है। आपके लार्वल पैरासिटॉइड्स होते हैं। ब्रैकॉन किटचेरी जो होती हैं वो भी आपके जो है वो लार्वल पैरासिटॉइड होती हैं। एपेंटेलिस पेक्टिनोफोरेई और इलिमस प्लेटिरोइफ्रेई ये भी आपके जो है वो लार्वल पैरासिटॉइड्स होते हैं। तो ये जो है आपके कुछ प्राकृतिक शत्रु होते हैं, आपके जो एग पैरासिटॉइड्स और लार्वल पैरासिटॉइड्स होते हैं, ये जो है वो इनकी ए, आपके अंडे के ऊपर एवं इनके लार्वे पर जो है वो लार्वे को अपने होस्ट बना लेते हैं, अपना पोषक बना लेते हैं और आपकी जो Pink Bollworm है इसकी संख्या को जो है वो नियंत्रित जो है वो कर लेते हैं। इस प्रकार के पैरासिटॉइड्स की संख्या को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा करके हमको इन फ-, इन कीटों के ऊपर जो है वो प्रयोग जो है वो करना चाहिए। इससे क्या है, हम जैविक रूप से इनका नियंत्रण जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो एक वैधानिक नियंत्रण की विधि है जिसको हम लीगल कंट्रोल के नाम से जो है वो जानते हैं। तो लीगल कंट्रोल क्या होता है? लीगल कंट्रोल ये होता है जब नियमों कानून जो होते हैं, जो हमारे आपके लीगल, अ, जो नियम कानून बनाए गए हैं उसको तहत जब हम कीट का नियंत्रण करते हैं तो वो वैधानिक नियंत्रण कहलाता है। नियम कानून क्या होते हैं कि जब हम कोई प्लांट या कोई प्लांट मटेरियल या कोई बीज या कोई बीज मटेरियल जो भी हमारा एग्रीकल्चर संबंधी चीज़ें हैं उसको हम या कोई खाद्य सामग्री एक देश से दूसरे देश पर जो है वो इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, अपने देश से और दूसरे देश से जब हम अपने देश से मंगवा रहे हैं तो जो आपका फाइटोसैनिटरी डिपार्टमेंट होता है वो स्थित होता है आपके जो सी आपके सी पोर्ट होते हैं, जो आपके जहाँ से एक दूसरे से इंपोर्ट किया जाता है, बंदरगाह होते हैं, वहाँ पर जो है वो स्थित होते हैं, एयरपोर्ट्स होते हैं, वहाँ पर ये फाइटोसैनिटरी डिपार्टमेंट बनाए जाते हैं। और जब विदेशों से हम कोई चीज़ अपने देश में मंगाते हैं, food material, agriculture material, plant material, seed material, तो हम उसको लैब में चेक करते हैं और लैब में जब वह पूरी गुणवत्ता परिपूर्ण पाया जाता है तो उसको हम एक ग्रीन टैग देते हैं। और ग्रीन टैग प्राप्त होने के बाद फिर जो हमारे साइंटिस्ट होते हैं, जो एग्रीकल्चर स्पेशलिस्ट होते हैं, एग्रोनॉमिस्ट होते हैं, इंटमोलॉजिस्ट होते हैं, पैथोलॉजिस्ट होते हैं, वो अलग-अलग इसको वेरीफाई करते हैं, तब फिर उस देश, उस, अ, सामग्री को हम अपने देश में जो है वो लेते हैं। तो ये जो कॉटन सीड्स होता है, जो कॉटन सीड होता है, इसके अंदर ये Pink Bollworm जो है वो छिपा होता है। जो हम विदेशों से हम कॉटन के सीड को जो है वो मंगवाते हैं तो उसको हम चेक करते हैं कहीं पर इसके बीज में कोई रोग तो नहीं है, कोई ऐसा कीट तो नहीं है जो हमारे यहाँ एक भयंकर महामारी के रूप में जो है फैल जाए। तो इससे बचने के लिए, इसके प्रभाव को बचने के लिए हम जो है वो एक लीगल, अ, कंट्रोल की मेथड्स को अपनाते हैं, कानूनी रूप से उसको चेक करते हैं और जब वह सही पाया जाता है, गुणवत्तापूर्ण पाया जाता है, तभी उसको हम अपने देश में जो है वो लेते हैं। तो ये जो नियंत्रण इस प्रकार से जो बाहरी हानिकारक कीट रोग होते हैं, खरपतवार होते हैं, वो हमारे देश में एंट्री ही नहीं कर पाते हैं। और यदि अगर रोग ग्रसित है उसको हम उसमें किसी प्रकार की कमी पाई जाती है तो उसको हम अपने, अपने देश में जो है वो आने से रोक देते हैं, उसको हम एक्सेप्ट जो है वो नहीं करते हैं। तो इस प्रकार से क्या होता है कि हम तमाम प्रकार के जो हानिकारक कीट हैं, रोग हैं, खरपतवार हैं, उससे फसल को जो है वो बचा लेते हैं और अपने यहाँ फैलने से जो है वो रोक लेते हैं। तो इस प्रकार का जो नियंत्रण होता है उसे हम लीगल कंट्रोल या वैधानिक नियंत्रण के नाम से जो है वो जानते हैं। तो इस प्रकार से ऐसे हम इसका नियंत्रण आसानी से जो है वो कर सकते हैं। तो ये जो है आपका आज का टॉपिक था Pink Bollworm जो मैंने आपको पढ़ाया। तो आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम आपसे नए टॉपिक के साथ आपसे फिर मिलेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।